नमस्कार आज में लड्डू बनाऊंगी बेसन और रवा का मिक्स तो यहां पे दो कटोरी बेसन है इसी कटोरी से दो कटोरी बेसन ली हूँ और इसी कटोरी से एक कटोरी रवा है और अधा कटोरी तेल है गी है यह तेल भी ले सकते हैं तो इसको मैं गरम करके रख दो और यहां पर इसी कटोरी से दो कटोरी चीनी है तो आभी मैं इसको गूतने चल रही हूँ इसमें रवा मिक्स करेंगे अब इसी में तेल को भी डाल देंगे अब यहां पर मैं एक गिलास दोज ली ओँ और एसमें थोड़ा थोड़ा करके इसको सकता कटना है также दोड़ा करके सकता करेंगे यह कई तेल को तेमय करदे को अब ऋुटिया बनाएंगे तो ले लेगे थोड़ा सा थोड़ाइगे इस तरब से ऐसे करके, बना के रख लेंगे सबी को, आसे बना के सब रख लेती हूं, यहाँ पर मैं यह देखिए मुठी बना के तयार करती हूं, और घी गरम भी होने के लिए रख दी थी, तो गरम हो चुका है, अब चलिए इसको प्राय करना है, इसको मेडियम आश पे इसक यहां पर चाणी की बनाके तयार कर लेती हूं, यहां पर दो कटोरी चीनी लेगी, तो एक कटोरी डाल ले रहे हूं, और इसी के साथ इलाइचे भी डाल दोगी, और इसको पहले चीनी को फिगरने देते हैं, जब तक चासनी बन रहा है तब तक इसको तोड़ लेते हैं चोटे चोटे टुकड़ी में इसको कर लेते हैं चलिए देख लेते हैं चासनी बन गया है कि नहीं पहले ही उंगली के बीचों बीच इसको चिपताएंगे और यह देखिए हाली का सही जैसे हाली होता है उस तरह अगर चिपक रहा है तो समझ जाएए कि आपका ये चास्का बन के तेयार है तो गैस को मैं बंद कर दूँगी और यहां पर यह भी ठंडा हो गया है तो इसको भी पीस लेते हैं यहां पएक एक मिक्सिकल जाल ले लिए हुआ इसको इसी में डाल लूगी यह देखिए इसको इसमें पीस ले हुँँ और एक चन्नी की साई तस इसको मैं चाल लूँगी और जो फिर से यह मोटा-मोटा बचा है इसको फिर से दुभारा पीस लेंगे देखिए इसको चाल ले हूँ अब इसमें किस्मिस और बादम रखी हूँ इसको इसे में डाल देंगे और इसको बीच में गड़्डा करतेंगे और चासनी को इसे में डालेंगे पहले आदम डालेंगे अब इसको मिला देंगे अब इसको खास से बिला लेंगे अब इसका लटू बना के तयार करते हैं छोटा बड़ा आप अपने हिसाब से बनाईएगा ये देखिए लटू बन के तयार है अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आएवा तो हमारे वीडियो को लाके सब्सक्राइब करें और अपना कमेंट में ज़रू देजनने बाद